मिड़ी मिल योजना में भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार में यूपी पूरे देश में आगे मोदी सरकार के आकड़ों से सामने आई हकिकत मिर्जापुर में बच्चों को मिड़े मिल में नमक रोटी परोसा जाना हो यश्रावस्ती के एक स्कूल में चार अक्टूबर से मिड़े मिल ना बनना उतरपरदेश में इस योजना को लागू करने में न केवल लापरवाही बलकि भ्रष्टाचार भी सबसे ज्यादा है ये बात खुद मोदी सरकार के आकड़ों से सामने आई है एक सवाल की जवाब में लोकसभा में मानवसंसाधन मंत्री रमेश पोकरियाल ने बताया कि कि पीते तीन साल में मिड़े मिल में भ्रष्टाचार के बावन मामले सामने आए इनमें से 30 फीसिदी से ज्यादा यानि 14 मामले उतरपरदेश में पाए गए इसको लेकर कॉंग्रेस महासरचीव प्रियंका गांधी ने योगी सरकार पर तीखा हमला बोला है मिड़े मिल में जितना पूरे देश में घोटाला उसका 30 प्रदेश उतरपरदेश में हो रहा है और योगी जी की नाक के निचे हो रहा है योगी जी को जवाब देना होगा हम कॉंग्रेस पार्टी की तरफ सी योगी जी के बारे में कहना चाहेंगे कि चोरों के हितु ठगों के बल हैं जिनके परताप से पलते पाप सकले मिड़े मिल योजना में भरष्टाचार के सामने आई ये मामले साल 2017, 2018 और 2019 से जुने हैं इनमें भरष्टाचार के 11 मामलों के साथ बिहार दूसरे जबकि 6 मामलों के साथ पश्चिबंगाल तीसरे नंबर पर है ध्यान भोजन बच्चों की खादे सुरक्षा की जरूरतों के नजर में रखते हुए बनाया गया था योजना में भरष्टाचार और लापरवाही को देखते हुए राज्य सभा में मिटे मिल योजना की पूरी तरह से समिक्षा की जाने की मांग उठी केंद्र सरकार ने भले ही राज्य सरकारों से अब तक की गई कारवाई की रिपोर्ट मांगी हो लेकिन सवाल ये है कि क्या इतनी कारवाई भर से मिटे मिल योजना के मकसद को खटाई में डालने वाले इस भरष्टाचार पर लगाम लग पाएगी दिल्ले से बिलाल सब्सवारी के साथ प्योरो रिपोर्ट सराज एक्सप्रेस